Welcome back viewers, मैं हूं अभिषेक और आज हम लोग सॉल्व करेंगे चैप्टर टू Polynomials की exercise 2.1। ये जो exercise 2.1 है ना, ये इससे आसान कोई भी एक्सरसाइज आपके बुक में नहीं होगी और ये जो है ना, ये सिर्फ समझने के लिए, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते भी नहीं है। तो चलो सॉल्व करते हैं। ये कह रहा है the graph of y equals to p x are given in the figure this. For some polynomials px, find the number of zeros of px in each case. हमें नंबर ऑफ जीरोस पता करना है, कहाँ पर पता करना है? px मतलब x axis में नंबर ऑफ जीरो फाइंड करने हैं। कैसे पता चलेगा? देखो यहाँ पर ये जो आपको ग्राफ दिख रहा है, इसमें x axis देखो, इस x axis में अगर कोई लाइन टच करती है तो वो एक पॉइंट माना जाएगा और वही पॉइंट हो जाएगा हमारे पास जीरोस। समझाते हैं कैसे। जैसे कि हमने यहाँ पर एक ग्राफ बना लिया, देखना ये ग्राफ है, ठीक है। अब हमने कहा ये एक्स एक्सिस है, ये वाई है, यहाँ से हमारी लाइन गई, ये जो पॉइंट बना ये हो गया हमारे पास एक ज़ीरो। अब ये एक और लाइन गई, ये बन गया दूसरा ज़ीरो, ये एक और लाइन चली गई, यहाँ पर इस पॉइंट में टच कर रही है, ये हो गया हमारे पास तीसरा ज़ीरो, एक ज़ीरो। अगर आपसे कहा जाएगा कि आपके पास ये फिगर दे दी जाएगी और कह दिया जाएगा कि इस फिगर से आप नंबर ऑफ जीरोस फाइंड करके बताओ, तो आप देखोगे कि ये जो हमारी लाइन है ये एक्स एक्सिस को कहाँ पर टच कर रही है। हमने देखा यहाँ पर टच की तो एक दो तीन, हम बोल देंगे नंबर ऑफ ज़ीरो हमारे पास यहाँ पर थ्री है। ऐसे फाइंड करना है इसमें। तो देखो ये एक्स एक्सिस है, यहाँ पर कोई भी हमारे पास लाइन टच कर रही नहीं है ना, तो ये कोई भी हमारे पास इसमें ज़ीरो है नहीं होंगे, नो ज़ीरो बोल दो। अब इसमें आ जाओ, ये एक्स एक्सिस है, अब इसमें देखो ये जो लाइन है हमारी एक पॉइंट में टच करी तो वन ज़ीरो बनेगा। देखो ये लाइन हमारी यहाँ भी तो टच कर रही है, बट ये लाइन है हमारी वाई एक्सिस वाली, इसलिए इसको काउंट नहीं करेंगे, सिर्फ एक्स वाले करेंगे क्योंकि एक्स के लिए ही क्वेश्चन ने कहा है। अब इधर आ जाओ, ये भी एक्स एक्सिस है, अब इसमें देखो एक पॉइंट यहाँ पर है, दूसरा पॉइंट यहाँ पर है, तीसरा पॉइंट हमारा यहाँ है, तो इस वाले फिगर में तीन पॉइंट हमारे बनेंगे, मतलब तीन जीरोस होंगे। इधर आ जाओ, यहाँ पर देखो एक्स एक्सिस यहाँ पर है और यहाँ पर देखो एक पॉइंट ये बन रहा है, दूसरा पॉइंट ये है, तो यहाँ पर दो जीरोस हो जाएंगे। अब इसमें जो हमारे पास फिफ्थ है, इसमें देखो वन एक ज़ीरो यहाँ पर, दूसरा यहाँ पर, तीसरा यहाँ पर, चौथा यहाँ पर, तो पांचवें वाले में चार ज़ीरोस बनेंगे। अब इसको जरा समझ लो, देखो अगर कोई लाइन आपकी एक्स एक्सिस को ऐसे टच करके जा रही है, छू के टक से निकल जा रही है, है ना, डायलॉग है ना एक, तो अगर छू के भी निकल रही ना तो वो एक पॉइंट काउंट किया जाएगा, काउंट किया जाएगा। तो यहाँ पर देख पा रहे हो एक पॉइंट ये बन रहा है, दूसरा पॉइंट हमारा ये बन रहा है, तो इसमें हमारे पास दो ज़ीरोस हो जाएंगे। बस इतना ही है इस एक्सरसाइज में। I hope आपको ज़ीरो समझ में आ गए। बहुत सिंपल है, ये क्वेश्चन आते ही नहीं एग्जाम में। अब जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है 2.2, ये आपको मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पूरी ही एक्सरसाइज हम लोग कंप्लीट करेंगे एक वीडियो में। चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।